कि sharad pawar इस उम्र में भी, यानी 80 पार उम्र में भी वो जिस तरीके से हुंकार भर रहे हो, क्या अब मैं पूरे महाराष्ट्र का दौरा करूंगा, कराड़ पहुंच गए वो और वहां पहुंचकर उन्होंने एक तरीके से चुनौती दे डाली है। तो प्रश्न तो यह उठता है कि आखिर sharad pawar क्या वाकई में एनसीपी को दोबारा जिंदा कर पाएंगे? अगर वाहिद आपकी बातों को माने तो ऐसा लगता है शायद कर ले जाए, लेकिन रवि किरण जी प्रश्न तो यही पे उठता है कि आपके BJP के पास ऑलरेडी 48 प्लस 105 प्लस 10 ये संख्या पहुंच जाती है 160 के ऊपर, और उसके बाद भी आपको कुछ और विधायकों की जरूरत है। तो यह तो समझ में आता है कि ajit pawar डर गए, और डरना स्वाभाविक भी, उनके भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप है। उनके साथ छगन भुजबल भी जो 2 साल जेल जा चुके हैं, उनके साथ और भी बहुत सारे लोग, हसन मुशरिफ है जिनके जेल जाने की पूरी आशंका थी, तो ये भी, हाँ प्रफुल्ल पटेल, तो ये BJP में जाते या जाने की दिखाई कोशिश करते, ये तो समझ में आती थी, लेकिन BJP को इनकी दरकार क्यों लेकर आ रहे हो, डिप्टी सीएम बना रहे हैं, और BJP जिसके पास 105 से ज्यादा विधायक हैं उसका आदमी मुख्यमंत्री नहीं है, तो कुछ तो मजबूरियां रही होंगी, यूं कोई बेवफा नहीं होता।
प्रफुल्ल पटेल।
<laughs> सच है आशुतोष जी, ऐसा है मामला कि देश की राजनीति पूरी वोट बैंक पे चलती है। अब किसी के भरोसे नहीं चलते लोग, वोट बैंक मजबूत करना चाहते हैं और भाजपा की वोट बैंक जो है वो शिवसेना के साथ काफी मजबूत हुआ करती थी 2014 के पहले। सबसे पहले उन्होंने कोशिश की थी 2014 में बाला साहेब ठाकरे और शिवसेना, इन दोनों का जो उनके सर पर एक बोझ जैसा उनको लग रहा था वो दूर करके वो अपनी एक पहचान बनाना चाहते थे महाराष्ट्र में। कोशिश पुरजोर की उन्होंने। नरेंद्र मोदी, अ, इनकी लोकप्रियता पूरे चरम पर थी और देश में एक हवा फैल गई थी। उनको लगा कि अपने बल पर एक मजबूत सरकार बनाएंगे, नहीं हुआ ऐसा, 122 पे लटक गए। उनको, अ, सहारा किसका मिला सबसे पहले? एनसीपी का मिला। एनसीपी ने बगैर मांगे उनको, हम सत्ता में नहीं शामिल होंगे लेकिन सरकार मजबूत और स्थिर होनी चाहिए इसलिए हम सपोर्ट करेंगे, ऐसा उन्होंने अनाउंस कर दिया। सब बौखला गए कि भाई एनसीपी को क्या पड़ी थी, एनसीपी तो ऑपोजिशन वाली पार्टी थी, लेकिन मजबूरन उनको शिवसेना को साथ में लेना पड़ा और शिवसेना के साथ 5 साल सरकार, सरकार चलानी पड़ी। शिवसेना को शायद उस समय बार-बार ये लग रहा था कि हमारी जो स्पेस है, पॉलिटिकल स्पेस, वो ये लेना चाहते हैं, हमको प-, बगल में बिठाकर हमें सत्ता के कुछ, अ, प-, पद देकर इनकी ये कोशिश चल रही है कि हम इनके साथ रहें, और यही कोशिश चलती रही। लेकिन लोकसभा चुनाव के पहले 2019 के पहले शायद एक सर्वे रिपोर्ट आई थी, ऐसा मैंने सुना था, कि जिसमें ये बताया गया कि बगैर शिवसेना के अगर भाजपा लोकसभा के चुनाव लड़ती है 25 के आगे नहीं जाएगी।
और उनको महाराष्ट्र से काफी उम्मीदें उम्मीदें थी। तो उन्होंने ये सोचा कि भाई अगर शिवसेना को साथ रखेंगे तो क्या, तो बोले चमत्कार हो सकता है, 40-42 भी तक, तक भी आप जा सकते हो। हुआ यही, इसीलिए उनको 2019 में शिवसेना के साथ समझौता करना पड़ा।
हम्म।
अब लोकसभा के बाद विधानसभा में भी कुछ ना कुछ तो अनबन चलती रही। शिवसेना को पूरी तरह से शायद समझ में आ रहा था कि हमारा जो बैगेज, उनको लग रहा है कि ये बैगेज है BJP को, ये तो हम टाल नहीं सक रहे, क्या करें क्या करें इसको, मजबूरन हो या कोई बहाने हो, चुनाव तो लड़े लेकिन 105 के आगे BJP जा नहीं पाई। अब आती है वोटों की राजनीति। उनको ये लगा कि हिंदुत्व के मामले पे बाला साहेब ठाकरे ने जो वो वोट बैंक महाराष्ट्र में बनाई है, हम उसको तोड़ नहीं पा रहे हैं।
हम्म।
महाराष्ट्र का मतदाता जो है, एक सेक्शन वाला मतदाता, वो ठाकरे के नाम पर शिवसेना को ही वोट करता है। हिंदुत्व की बात चाहे आप कितनी भी करो, इसीलिए शिवसेना को तोड़ना उनके लिए बहुत जरूरी था। और eknath shinde जैसा एक मोहरा उनको मिला, 40 लोग मिले। मैं ऐसे नहीं मानता हूं कि इसमें BJP का ही पूरा या eknath shinde का ही पूरा ये है, गलती तो उद्धव ठाकरे की तरफ से भी हुई है। उन्होंने अपने विधायकों के साथ जो रिश्ता बनाना चाहिए था, जो रिश्ता sharad pawar बना के रखते हैं अपने विधायकों के साथ, आज भी देखिए आज की तारीख में जो विधायक कल शपथ ग्रहण समारोह में थे राजभवन पे, वो उनमें से कुछ लोग तो अभी भी उनके साथ गाड़ी में घूम रहे थे आज। ये रिश्ता जो है वो उद्धव ठाकरे नहीं बना पाए, उनका कम्युनिकेशन गैप तैयार हो गया। वो शायद कोविड का बहाना बनाते हैं या अपनी बीमारी का बहाना बनाते हैं कि मैं भी बीमार था, मुझे ये हुआ था, लेकिन जो कनेक्शन टूट गया उनका, उसकी वजह से ये लोग चले गए। फिर भी महाराष्ट्र की वोट बैंक उनकी, उनके जो पिता बाला साहब ठाकरे की जो विरासत में मिली है, वो आज भी उनके पास है।
हम्म।
ये जब BJP को शायद पता चला कि ये वोट बैंक हम नहीं तोड़ पा रहे हैं आज भी, उसमें कुछ उपचुनाव भी हो गए महाराष्ट्र में, वहीं भी ऐसा ही सामने आया कि वोट बैंक नहीं टूट रही है, तो फिर क्या करें, इस वोट बैंक को एडिशनल क्या कर सकते हैं हम, इससे ज्यादा क्या कर सकते हैं।
हम्म।
तो उनके समझ में आ गया कि भाजपा को मराठा वोट बैंक चाहिए और ये मराठा वोट बैंक sharad pawar की पार्टी के साथ है, जो पार्टी मराठा वो स्ट्रांग होल्ड में पश्चिम, पश्चिमी महाराष्ट्र में काफी मजबूत है, और इसको अगर तोड़ना है तो फिर एनसीपी को हमारे साथ लेना पड़ेगा।
जी।
और आज की तारीख में हम ये देख रहे हैं ड्रामा, पॉलिटिकल ड्रामा महाराष्ट्र में जो चल रहा है। आशुतोष जी,
बिल्कुल, आपने कहा कि मराठा वोट की दरकार है, लेकिन एक सवाल यहाँ पर है, अगर मराठा वोट चाहिए तो मराठा तो sharad pawar के साथ जाएगा या ajit pawar के साथ जाएगा?
<laughs> यही तो सबसे बड़ा खेल अभी शुरू होगा।
हाँ।
मराठा वोट बैंक जो है वो किन किन लोगों ने बरकरार रखी है? sharad pawar अकेले नहीं है, sharad pawar के साथ जो लोग हैं उनके, जो उनके आ, अपने हर हर जिले में फैले हुए उनके नेता हैं, उनके पास है। ये नेता कौन है? ये नेता महाराष्ट्र में कोऑपरेटिव स्ट्रक्चर में काफी मजबूत नेता है। इनकी चीनी मिलें हैं, इनकी सहकारिता वाली बैंक है, इनके अलग-अलग कोऑपरेटिव इंस्टीट्यूशंस हैं जिनको इन्होंने पकड़ के रखा है, और sharad pawar इन सारे लोगों के नेता है। इनको लगता है कि अगर sharad pawar का साथ हम छोड़ेंगे तो कोऑपरेटिव सेक्टर में हम बौखला जाएंगे, हमको चलाने नहीं आएगा ये। sharad pawar इन सारे कोऑपरेटिव सेक्टर पे कंट्रोल रखते हैं और इनको sharad pawar को क्या हुआ है कि आज हर तहसील में, हर विधानसभा क्षेत्र में नेता लोगों को वो पर्सनली पहचानते हैं, उनको सारा पता चलता है। आज की तारीख में देखिए सारी पोल-, राजनीतिक दल दिल्ली में बैठे हुए सब लोगों को पता है, सर्वे पे काफी भरोसा करते हैं, सर्वे करो, सर्वे करो, सर्वे करो, हर तीन महीने में एक सर्वे। sharad pawar जैसे नेता को सर्वे करने की जरूरत नहीं है। मैं उनकी तारीफ में नहीं कह रहा हूं, उनके बारे में अगर आलोचना करनी जाए तो सौ मुद्दे हैं मेरे पास, लेकिन क्लाउट है उनका, हर तहसील में, हर गांव में एक आध व्यक्ति जो है वो कभी ना कभी उनसे मिला है और वो शायद जानते भी होंगे उसको। तो ये जो कनेक्ट है ये तोड़ना इतना आसान नहीं है। ajit pawar के सामने ये सबसे बड़ी चुनौती होगी कि उनके अंकल जो है, उनके चाचा जो है, उनका ये क्लाउड कैसे वो तोड़ पाए, ये बड़ा बड़ा मुद्दा रहेगा।
बिल्कुल।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।